जय माता दी। देखिए, मैंने ये स्वेटर पहले से बना लिया और अब इसमें मैं पॉकेट बनाना बताती हूँ। जैसे मैंने इसमें ये पॉकेट बनाया, ऐसी मैं दूसरा तरफ़ पॉकेट बना के बताती हूँ। क्योंकि पहले मेरी ऊन कम थी तो मैंने पहले पॉकेट नहीं बनाया तो मैं बाद में पॉकेट बना रही हूँ। तो इसमें मैंने इससे अलग ये जो हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस दस फंदे इस तरफ़ छोड़े और इतना ये इस तरफ़ छोड़ा और इसमें मैंने ये यहाँ इकतालीस फंदे उठाए तो मैं दूसरी तरफ़ भी इसमें इसी तरीके से फंदे उठा के बताती हूँ। जैसे मैंने ये इसमें बनाया, ऐसी मैं यहाँ बनाती हूँ। तो मैंने यहाँ से और यहाँ तक ये निशान लगा रखा, मैं यहाँ इसमें इकतालीस फंदे उठाऊँगी। फंदे मुझे बारह नंबर की सिलाई से उठाने और ऊपर जैसे मैंने ग्यारह नंबर से स्वेटर बनाया तो मैं ग्यारह नंबर से ही ऊपर पॉकेट बनाऊँगी। ये यहाँ से ऐसे फंदे उठाने मुझे। ये इस तरीके से फंदे उठाने। जो ये मेरी बॉर्डर की सिलाई है लास्ट वाली, उसके ये कुंदे में इसमें ऐसे उठा रही हूँ। जैसे ये इसमें ये यहाँ चमक रहे हैं, ये अगर हम सफ़ेद वाले में उठा रहे हैं तो हमारे ये उठेंगे और ब्लैक में उठाएँगे तो हमारे ये कुंदे उठेंगे इस तरीके से। तो हम यहाँ बॉर्डर में उठा रहे हैं तो ये हमारे यहाँ ऐसे हम ब्लैक कुंदे उठाएँगे और ये हमें ऐसे इकतालीस कुंदे उठाने हैं। ये ऐसे मैंने यहाँ इकतालीस फंदे उठाए हैं। अब मैं गिनती हूँ, मेरे फंदे पूरे हुए जाते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस।
ये ऐसे मेरे इकतालीस फंदे इसमें हो गए। और अब ये इकतालीस के इकतालीस फंदे मुझे बनाने यहाँ बनाना स्टार्ट करती हूँ। और ये ऐसे ही अपनी तरफ़ ने उल्टी उल्टी सिलाई ये ऐसे ही कर, पूरी करके कंप्लीट करके जब दिखाऊँगी, ये ऐसे मुझे सारी सिलाई कंप्लीट करनी है। ये सिलाई के मैं एंड में आ गई, ये मेरी सिलाई कंप्लीट हो गई। जैसे मैंने ये सिलाई काढ़ी है, ऐसी मैं इसे जितने मेरे पॉकेट बनना है उतना बनाने के बाद मैंने फंदे ग्यारह से लिए, बारह से लिए थे। अब मैं सॉरी इसे ग्यारह से ऊपर ने बना रही हूँ क्योंकि मैंने स्वेटर ग्यारह से बनाया था तो मैं अब ग्यारह की सिलाई लगा के अब मैं सीधा सीधा, सीधी सिलाई सीधी, उल्टी सिलाई उल्टी, ऐसे ही बना के और इसे पॉकेट के बराबर कंप्लीट करूँगी, तब दिखाऊँगी। ये हमारा कंप्लीट हो गया और अब हम इसे यहाँ से खोलेंगे। ये हम ऐसे यहाँ तक, इसे यहाँ तक खोलेंगे और ये इस साइड तक यहाँ तक खोलेंगे। ये इकतालीस फंदे हमें निकालने इसमें से ऐसे ही। जब हम खोल रहे हैं तो हम चाहे कहीं से भी ये इस तरीके से धागा कट कर लेते हैं। जैसे ये एक कुंदा लिया और ये कट कर दिया। अब हम इसे यहाँ से खोलना स्टार्ट कर देंगे ऐसे। इसी तरीके से अब हम इसे यहाँ से और यहाँ तक खोलेंगे, जब आपको दिखाएँगे। ये मैंने इकतालीस फंदे उठा लिए, भर लिए इसमें, और ये इकतालीस मेरे इस साइड में, इन्हें मैं बाद में सिलाई में लूँगी। अब मैं इन्हें पहले इनका बॉर्डर बनाना मुझे उल्टा सीधा, पहली सिलाई, एक सिलाई मुझे सादा निकालनी है।
फ़र्स्ट सिलाई सादा। ये ऐसे ही मुझे कंप्लीट करनी है सिलाई। ये मेरी एक सिलाई कंप्लीट हो गई। अब मुझे इसमें दूसरी सिलाई काटनी है। दूसरी सिलाई में ये हम पहला फंदा ऐसे बिगर बना लेते हैं। ये ऐसे एक बार धागा कुंदा उधर बनना, एक बार उधर धागा ऐसे ले जाना, फिर लाना और ये हम उल्टा लिकाड़ेंगे, ये सीधा। इसी तरीके से मुझे इसमें दस सिलाई, ग्यारह सिलाई लिकाड़नी है, दस ग्यारह सिलाई, तब मैं इसे आपको दिखाऊँगी। दस सिलाई बॉर्डर की काट ली और एक सिलाई सादा काटी थी और अब मैं इसे घटा रही हूँ। ये धागा ऐसे लेके जाएँगे और ये इस पर ऐसे तार देंगे, फिर धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, इन दोनों का ऐसे एक बनाएँगे, फिर धागा अगली तरफ़ लेके जाएँगे और ये ऐसे बना के ये इसके ऊपर ऐसे उतार देंगे, फिर धागा अपनी तरफ़ ले आएँगे और फिर इन दोनों का एक बनाएँगे, फिर धागा ऐसे ले जाएँगे, धागा अपनी तरफ़ ले आएँगे, ये कुंदा ऐसे सिलाई में वापस लेंगे और इन दोनों का एक बनाएँगे, ऐसे धागा लेके जाएँगे और ये कुंदा ऐसे बना के और ये कुंदा इसके ऊपर ऐसे उतारेंगे, ये कुंदा अपनी धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, ये कुंदा फिर वापस सिलाई में डाल के और इन दोनों का फिर एक बनाएँगे। ये ऐसे ही मुझे अपना सारा कंप्लीट करना है। ये हम सिलाई के एंड में आ गए। ये इतना हम धागा फालतू काट लेंगे सिलाई के लिए। ये हमारा बॉर्डर बन के कंप्लीट हुआ। अब ये फंदे हम सिलाई में घालेंगे, ये सारे फंदे सिलाई में ले लेंगे। ऐसे इन सारे फंदे ने सिलाई में डालने के बाद दिखाएँगे। ये फंदे हमने सिलाई में डाल लिए और अब ये इस तरफ़ ऐसे ला के और ये यहाँ, ये हमने इसमें धागे में सुई डाल ली। ये दोनों हम इकट्ठे ऐसे ले आएँगे अपने पास। इस कुंदे में ऐसे डालेंगे सिलाई। पल्ली तरफ़ से इस कुंदे में ऐसे डालेंगे और फिर यहाँ इस कुंदे में ऐसे, इस कुंदे में डालेंगे और जिसमें पहले डाली है इसी कुंदे में ऐसे डालेंगे। इस कुंदे में ऐसे डाली सिलाई और इस वाले में ऐसे निकालेंगे। फिर इसमें डालेंगे, इसी में वापस ये इसमें यहाँ ऐसे निकालेंगे। अब पहले इसमें सफ़ेद में निकालेंगे, वाइट में और फिर ब्लैक में, इस वाले में जो सिलाई में दोबारा से इसी में डालेंगे हुक, ये ऐसे निकाल के और अब इसमें से ऐसे डालेंगे, हर कुंदे में को दो बार सुई लिकड़ेगी तब ये सिलाई होगी। इसमें एक बार लिकड़ गई, अब इसमें से लाएँगे हम, जब इसमें दोबारा निकाल के ऐसे तार देंगे। इसमें एक बार निकाल ली, अब इसमें से लेके जाएँगे और इसमें से अब इसे तार देंगे। अब इसमें से निकाल ली, पहले इसमें एक बार अब ऐसे निकालेंगे, इसमें निकालने के बाद इस कुंदे को हम ऐसे तार देंगे। इसमें से निकालने के बाद इसमें ऐसे सुई डाल के ये तार देंगे। पहले इसमें से निकाली और फिर इसमें ये तार दिया। अब इसमें एक बार लिकड़ गई, अब दोबारा से लाएँगे तब इसे ऐसे तार देंगे।
हर फंदे में हम ऐसे ये ऐसे हर फंदे में से दो बार, इसमें से एक बार निकल गया और इसमें से ये दूसरी बार निकाल रहे हैं। तो ये हमने तार दिया और इसमें से ये एक बार और इसमें ये दूसरी बार। देखिए फिर कैसे समझा रहे हैं। जैसे इसमें हमने ये एक बार लिकाड़ा तो इसे हम अभी तारा नहीं है। अब इसमें से हमने लिकाड़ा और इसमें दोबारा दिया, ये हमने ऐसे निकाल ली और इसमें से ऐसे लिया और फिर इसमें ऐसे डाला। बिल्कुल जैसे हम सिलाई निकालते हैं इसी तरह से सफाई आएगी। ये बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा हमने यहाँ सिलाई करी है, जैसे सिलाई से बनाते हैं इसी तरह से बनेगा। अभी हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे, जब कंप्लीट करने के बाद दिखाएँगे। अब हम इसके एंड में आ गए। ये रहा, बिल्कुल जैसे हमने सादा में सब पता नहीं चलता, ऐसे यहाँ सिलाई में पता नहीं चलता इसमें। अब हम इसे सिलाई करेंगे, जैसे हमने इसकी सिलाई कर रखी है, ये यहाँ से ये वाली सिलाई करेंगे अब हम इसकी।
इसी तरीके से अब हम इसे यहाँ तक सिलाई करेंगे, जब दिखाएँगे। जैसे मैंने इसे सिला, अब ऐसे ही मैं इस साइड से इसे सीलूँगी। यहाँ से सील के अब ये धागा हम इसे डालेंगे और यहाँ कट कर देंगे। ये हमारी उल्टी तरफ़ से ऐसे हो गई और अब हम ये सीधी तरफ़ की सिलाई करेंगे। यहाँ से सीधी तरफ़ से हम ये ऐसे सिलाई करेंगे लेके ये जो इस साइड के कुंदे हैं, इनकी यहाँ से इस तरीके से। इस धागे हम इस साइड में लेके कट कर देंगे और ये हमारा पॉकेट बनके कंप्लीट है। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद हो, आई हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अब ये मेरी वीडियो बनके कंप्लीट है। अगर ये मेरी बताने का तरीका आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।